स्वाधी जाहन को आज पुलिस ने लिया हिरासत में ग्रेमंत्री के घर के बाहर कर रही थी प्रोटेस्ट कुछ घंटे के बाद स्वाधी को रिहा किया गया रेब की मामलों में तुरित कारवाई की कर रही थी मांग स्वाथी को मंदिर मार्क थाने ले जाये गया था समर्थक थाने की बाहर धरने पर बैठे छूटने के बाद खत्म किया धरना मनीश इसे सौदिया ने जारी किया नोटिस शिक्षा विभाग की अधिकारियों को जारी किया कारण बताओ नोटिस शिक्षा विभाग की फाइल सीधे उपराजवाल को भेजने से नाराजने से सौदिया अब सरों से सीधे फाइल भेजने पर जवाब मांगा प्रद्धून मडर केस में सीबिया ने साइटी टीम के चार सदस्यों से पूछताच की पूछा किसाधार पर कंडेक्टर को बनाया रोपी अब स्कूल मैनेजमेंट से करेगी पूछताच सुत्रों के माने तो रोपी छात्र ने चाइल्ड प्रोटेक्शन कमिशनर की सामने हुई पूछताच में कहा सीबिया ने थर्ड डिगर इस्तिमाल करके अपराद करवाया कबूर प्रद्धून मडर केस के आरोपी छात्र से फरीदबाद के बाल सुधार ग्रह पहुंचे परीजन परीजनों ने करी 15 मिनट तक मुलाकाप की परीजनों ने चात्र को कुछ कताबे और कपड़े भी दिये एंजिटी की फटकार की बात दिली सरकार ने और डिवन में राहत की याच का वापस ली एंजिटी ने पूछा आपने अभी तक मेरे आदेश का कितना पालन किया पेडों पर छड़का पर भी एंजिटी ने सवाल उठाए पर्यवरंट सेंड़क्शन पर दिली सरकार की पोल खुली एंवार्मेंट सेस के पैसों को नहीं किया खर्च करोड रुपए की रकम में से एक फीसदी से कम को खर्च किया गया एंवार्मेंट सेस से अरजित 787 करोड रुपए की मिली है रकम पर रेवरंट संड़क्शन पर खर्च करने को मिली थी रकम एक आटी आई से इस बात का खुलासा हुआ सरकार के लापर वाही सामने आई दिल्ली में सुमवार को आधी रात से खाद्यान के ट्रक के टोल टेक्स से तीन दिन के लिगे रहात दे दी गई है छूट के बाब जूट टोल पर गाड़ियों की लंबी लाइन लगी थी कैमरा देखते ही टोल कर्मी ट्रकों को निकालने लगे टोल कर्मी का दावा है कि वहाँ पर सिर्फ ग्रिन टेक्स की वसूली की जा रही है दिल्ली में बाबा पर लगा लड़कियों को बंधख बनाने का आरोप लड़की के परिजनों ने पुलिस में शिकायत दी लड़की से रेप का आरोप लगाया परिजन की शिकायत पर पुलिस ने सफ्तीश शुरू की दिली के इंटनेशनल ट्रेड फेर की शुरुआत हुई राश्टपती ने किया उधगाटन 18 नवंबर से 27 नवंबर ता का आम लोग ट्रेड फेर का लुट्फ लेप आएंगे परिवान मंत्री दिन गटकरी ने दिली के सराय काले खास से मिरट तक बनने वाले स्मॉग और कोहरे से परिशान दिली को मिल सकती है राहत मौसम विभाग की मताबिक अगले 24 घंटे में दिली एंस्यार में हो सकती है बारिश बढ़ सकती है ठंड दिली महिला आयो किया धैश स्वाति मालिबाल और मेंबर सारिका ने बीती रात आनंद विहार बसड़े के शौचाले का निरिक्षण की दर्मियान हैरान कर देने वाली सचाई सामने आई बसड़े में पुलिस चौची के नाक के नीचे शौचाले के बोर्ट को ढखक कर यूरिनल के फ्री होने के बावजूद लोगों से पैसे वसूले जा रहे थे दुलहन को लेकर जा रही कार दुरघटना गरस्त हो गई पूरवी दिल्ली के मयूर विहार इलाके मेंने 24 से नीचे गड़े में जा गिरी कार हादसे में कारसवार दो महिला घायल हो गई दिल्ली मेरेट एक्स्प्रस वे के लिए बनाये जा रहे अंडरपास में सही से बैरिकेट्स ना होनी के वज़े से यह हादसा हो गया गाज़ियबाद के कोथवाली थानाशेत्र के बजरिया इलाके में पुलिस ने होटलों पर छापिमारी की जहां से दो दरजन के करीब जोडों को आपती जनक हालत में पकड़ा गया ड्यू के आर्ट सेकल्टी में टीचर्स ने धरना दिया एड हॉक टीचर्स को पॉमेनेंट करने और प्रमोशन जैसी कई मांगे टीचर्स का क्याना है क्यूंकि ये मांगे लंबे समय से लंबित है लेकिन तुशासन की तरफ से कोई ख़दम नहीं उठाय जा रहा लेटन ओडा के जेपी इंटरनेशन स्कूल के बच्चों के वाहन चालकों को वेतन ना मिलने के कारण ड्राइवरों ने धरना प्रदर्शन किया ड्राइवरों ने कहा कि पैसे ना मिलने से हो रही है दिख़ते सियम खटर दौरा शुरू की गई सियम विंडो योजना कारकर साबित हो रही है अब तक 92 फीसदी के आसपास से शिकायतों का निवारन सियम विंडो के जरिये किया जा चुका है सिरसाथ दिले में 8545 शिकायते मिली है जो की पूरे हर्याना मिसियम विंडो पर मिलने वाली सबसे जाद़ शिकायते हैं शिकायतों में 7861 शिकायतों के समधान हो चुका है आरक्षण की मांग को लेकर एक बार फिर से जाट समधाय सड़कों पर उतरनी की तायारी में है जाट महस्तवा के अध्यक्ष अमिस्त मलिक ने बताया 26 नवंबर से शुरू होगा जाट आरक्षण आंदोलन मलिक ने आरुप लगाए कि केंदर की मोदी और राज़की खटर सरकार जाट समधाय को गुमराह कर रही सोनिपत ने बाल दिवस्त पर रन फॉर मेरेफ़न का आईजिन किया गया धाई किलो मीटर तक कोई मेरेफ़न दौर दौर में 500 से भी जाद स्कूली बच्चों ने प्रोदूशन फेलाने और स्वक्ष वातवन रखने का संगदेश दिया रोतक में कोचिंग सेंटर संचालक की आतिया डियलफ इलाके में गोली मार कर हत्या की गई पीजियाई में इलाज के दर्मियान मौत पुलिस ने केस दर्च कर तफ्तिश शुरू की मिवाद के फरदड़ी गाह में जन देने वाली मा नवजाद बच्ची को जाड़ी में फेक कर फरार हुई बाल दिवस के दिन गंभीर हालत में बच्ची मिली है पंचाइट समीती के चेरमेन इरशाद खान के परिवार ने बच्ची को गोड़ दिया